गुजरात में दुसरे फेस की जो है वोटिंग होरी है दुसरे चरंग की वोटिंग होरी है कुल 93 सीटों के लिए मतदान यहां पर किया जा रहा है हमें कैसे पुलिंग भूट पर है वदुद्रा इलाके की यह तस्वीर है यहां पर सुबह जैसे ही वोट मतदान का समय जो करके लोटे हुए अगली सरकार जो जो आई इसके लिए आपने मतदान किया है तो अच्छाइब काफी लंबे समय से अपने देखा हुए गुजरात को 27 साल से आप एक ही पार्टी ए तो क्या वापस से मौका देना चाहेगा परीवर्दिन चाहते हों इंज़ा है अपने लि अपने दिल से मद्दान देने का अपना फर्ज रहता है वह अपने नसीब में जो है वो तो मिलने वाला ही है वो कोई छिनने वाला नहीं है इसके लिए मद्दान जरूरी है जरूरी है क्योंकि पहले फेस में जिस तरीके से वोटिंग हुई थी पांच प्रतिशत पहले 2017 में जो वोटिंग हुई थी उसे कमते इसलिए लोग भी कह रहें के जाद स्यादा बहार निकली और मतदान की यहां पर महिलाई भी है उनसे बात करते मैं अब वोट देके निकली क्या कॉस्क्छ करते हैं है विक्सपार ओर काणी काम करते हैं ऊ lens से फłoय जनता को और हाँर देना है जनता को हर एक जनता को वोट देना चाहिए कि अगर सरकार की अगर और खाए तो 16 सरकार से जितना किया है उतना अच्छा है और भी बेटर करेंगी उसके लिए नियुदने प्रौन को अलग-अलक मुद्धे है लोगों के यहां पर आप देख सकते लोगों की डान बी कर देखने को मिल रही है सुपर आठ बजे बोटिंग शुरू ही है तब से लोगों की कर जो है यह आप वोट करके बाहर निकलिंग है मैं उनसे बात करतें आप मेला है क्या कहेगी च्छेहि अपर यहां पर अलग वोटिंग जो है बूत करमांग यहां पर बनाए गए है और जब से सुबो का समय शुरू हुआ है आड़ बजे का तब से लोगों की कतारे यहां पर देखने को मिल रहे हैं जो मत्तदान करने के लियां पर पहुचे हुए बदोद्रा की अगर बात करें तो यहां के जो वोटिंग बैठने को कुछ किस प्रकार है कि लोग सुबह ही निकलते हैं अपने वोट करने के लिए कुछ इनको काम पर जाना होता है और सुबह से ही थेज अरफ्तार से वोटिंग करनी की के से यहां पर किया जाएगा क्यामरशन भारती के साथ दंगुजैस्वाद न्यूस्टेंटीफोर बदोत्रा नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखत 24.